ओम नमा शिवाये भादरपद मास क्रिश्ण पक्ष सनीवार त्रयोधी तिथी सुबा छे बजे तक लगी रहेगी तत्पस्चात चतुरदशी तिथी प्रारंब हो जाएगी चन्दरमा आषेलेसा नक्षतर में सुबा साड़े-दस बजे तक चलते रहेंगे तत्पस्चात मघा नक्षतर में प्रशेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी केतू है मगान अक्षतर में जन्मे जातक सुन्दर, धनवान, माता पिता के भक्त, सुख सुविधाओं से युक्त, गुसेल सुभाव वाले और सत्रू को पराजित करने वाले होते हैं ऐसे जातक स्पष्टवादी, सुरच्छा की इस्थिती के प्रती सतर्क रहने वाले, सहसी, मगर भावुक और जल्दी क्रोधित होने वाले, गुप्त कारियों में संलग्न कर रहने वाले, मगर चिंता ग्रश्ट मना इस्थिती वाले और उन्नती में बार-बार उतार चड़ा का सामना करने वाले होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा सूरी और केतु की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन सुबह साड़े दस बजे के बाद से सिंग राशी में चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी सूरी देव हैं आज साड़े दस बजे तक बुद्ध का नक्षत्र कायम रहेगा तब पस्चात केतु का नक्षत्र प्रारम हो जाएगा अतह पूरे दिन बुद्ध और केतु के नक्षत्रों का प्रभाव प्रतेक जात्कों पर आज सूरे बुद्ध और चंद्रमा के यूतिस सिंग राशी में कायम हो चुकी है और मावस्या का असर प्रारम हो चुका है अतह जिन जिन जात्कों के कारक ग्रह चंद्रमा होंगे ऐसे जातक अब से ढ़ाई दिन तक प्रभावित होते रहेंगे मानसिक आज स्थिर्ता, नकारात्मक विचारों का पैदा होना और निर्णय लेने की छंद्रमा प्रभावित होगी मेश राशी वाले जात्कों के मन में चल रहें अंतरदंद, मानसिक उथल-पुथल और भ्रमात्मक की स्थिती से रहत मिलेगी मगर स्वास संबंधी जटिलताओं की संभावना बनती है कोशिस और आत्मिश्वास से रचनात्मा प्रयास साथक होंगे तार्खिक शमता बढ़ेगी और नई कारियोजनाओं का बिस्तार होगा साजेदारी सफल रहेगी आर्थिक लाव सामाने रहेगा सरकारी सहयोग और पारिवारिक त्वेरणा बनी रहेगी अच्छे कामों में पूजी निवेश और भच्चों के भविसे पर निवेश की संभावना भी बनती है कुछ मामलों में आलस या अवरोध की स्थिती बनी रहेगी विद्यार्थी उर्जावान महसूस करेंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा चंदर्मा ब्रिश रासी से चौथे भाव में चल रहे हैं आपकी सक्रियता और कारेच्छमता ब्यावजाईक उद्येश के साथ ही घर ग्रिहस्ती के रचनात्मक कारियों के प्रती भी केंजित रहेगी भविश्य के लिए आर्थिक निवेश लावदायक रहेगा थोड़ी बहुत रुकावटों के बावजूद भी आप अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे बहुत धिक छमता और प्रबल देड़िच्छा सकती आपके हर काम को आसान और सुविधा जनक रूप में बदलेंगे नई कारियों जनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है विद्याख्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद दोगा संतान संबंधी चिन्ता दूर होगी मांगली कारिकरम के लिए समय अनकूल रहेगा और स्वास संबंधी आवस्यव सावधानी बनाए रखें मिथुम राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद दोगा भावनात्मक लगाओ बढ़ेगा सामाजी प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी ब्यावसाइक पक्ष की अनकूलता बनी रहेगी सासन सताव अधिकारियों का सहयोग जारी रहेगा आपके प्रयास और आत्मिश्वास से आर्थिक निवेस के कई लावकारी और जिनाय सामने आएंगी पारिवारिक प्रिणा और पत्नी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी स्वास संबन्दी सावधानी रखनी चाहिए सिछ़पत योगिता में सफलता संभावित है संतान संबन्दी सुख समाचार मिल सकता है और वयवाहिक मामलों के लिए आजगा दिन अनुकूल रहेगा करकराशी के जातक मानसिक रूप से खुश और उपसाहित महसूस करेंगे नकारात्मक बिचार और भ्रमात्मक की स्थिती खत्म होगी आर्थिक लाव के कई आउसर मिलते जाएंगे सामाजिक दाई तो बढ़ेगा और सम्मानित किये जाएंगे चंद्रमा का केतु के नक्षात्र में होना और उस पर मंगल की दिष्टी आर्थिक उन्नती और नई कार्विवजनाव के विस्तार में सहायब होगा संतान संबंदी चिंता संभावित है मगर आठिक पक्षनकूल रहेगा सिक्षा प्रतियोगिता के छेत्र में सफलता मिलेगी साजेदारी के कामों में सावधानी अपैक्षित है सत्रू पक्षा भी रहेगा मगर पारिवारिक सुक संतुष्टी महसूस करेंगे और वाहन सावधानी से चलाएं सिंग राशी के जातक मानसिक रूप से उर्जावान महसूस करेंगे और रचनात्मक रियासिलता बनी रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए खास तोर से मौसम और पेट संबंदी मामलों में दिक्कत हो सकती है ब्यावसाई का अनकूलता आर्थिक लाव के लिए प्रेरित करेगी और नयक लक्ष निरधारित होंगे संबंदीत मामलों में अचानक यात्रा का योग बनता है आर्थिक निवेश के लिए समय अनकूल है परिवार में सुख सवहाद्र का माहौल बना रहेगा नीजी संबंद प्रगाड होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में व्रिध्धी योगी और सिक्षा प्रत योगिता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखे कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्ध सूरी और चंद्रमा के साथ बारहमे घर में चल रहे हैं अतियात्मिश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर्क करने की प्रवरित्ती बढ़ी रहेगी मानसिक और स्थित्ता के साथ यात्रा प्रधान मानसिक्ता बनी रहेगी मगर ब्यावसाइक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा भविश्व में अपने कारिक्षित में सफल रहेंगे सकारात्मक प्रयास से प्रोनती के अवसर मिलेंगे मित्रों और सहयोगियों से अनकूलता बनी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म और मित्रों पर खर्च की स्थिती संभावित है संतान संबंधी चिंता भी बनी रहेगी शिक्षा प्रतियोगिता में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधी सावधानी बनाए रखें, साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं तुला रासे के जातकों के रुके हुए काम संपन्ध होंगे, धार्मिक भावना में बिध्धी होगी, मगर मन का अंतरदंद आपके कारिक्षेत्र और उर्जास्तर को प्रभावित करता रहेगा चंद्रमा केतु के नक्षतर में चल रहे हैं, अच्छे काम में बिध्धी निवेश के लिए सही रोग मिलता जाएगा, मगर ब्यावसाइक अनियमिक्ताएं भी संभावित हैं, इसका आपको ध्यान दखना चाहिए आठिक लेन देन वो महत्पूर काविजातों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करना चाहिए, संतान समधी अनुकूर्ता बनी रहेगी, अध्यान अध्यापन में आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा, प्रियास जारी रखे ब्रिश्य क्रियासी वाले जातकों के मन का अंतरदंद कम होगा और नकारात्मक वीचारों में कमी आएगी, उर्जा अस्तर में ब्रिध्धी होगी और कारेच छिद्र के विकास और उल्थान की मान सिक्ता बनी रहेगी, सरकारी कामकाज भूरे होंगे और अधिकारियों का स सही योग मिलता रहेगा, नवीन कारी और जिनाव और साजेदारी के लिए समय अनकूल है, अपनी क्रियासीलता को हर हाल में बनाए रखें, सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी, आर्थिक पक्ष सामान रहेगा, पारिवारिक दाहित के प्रति चिंता बढ़ रिद्धी होगी, रुके हुए सरकारी कामकाज संबन होंगे और लाव की इस्थिती बनी रहेगी, बौधिक शमता का विगास होगा और पारिवारिक प्रेणल लावगायक रहेगी, नए प्रस्ताव सामने आएंगे, साजेदारी सफल रहेगी, मगर्स्वास संबन्धी बनते हैं. शिक्षा प्रतियों किता में सफलता मिलेगी, साथ हैं अपने स्वास पर आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं. कुम्भराशिके जात्कों के लिए आज की सुरुवाद ग्रष आत्मिश्वास और सकारात्मक मानसिक तभाव से होगी, गचनात्मक प्रयासों में व्रिध्धी होगी, नई कारियों जिनाव में कुछ विश्यों पर प्रयास सफल होंगे, आठिक पक्ष सहयोग रहेगा. धन संबंदी मामलों में अचानक लाव संभव है, साजेदारी सफल रहेगी और रुके हुए काम संपन होंगे. सासन सथाव अधिकारियों के साथ मामा पक्ष से सहयोग मिलता रहेगा, अध्यन अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा मीन राशी वाले जातकों की दिन्चर्या सामानने रहेगी चंद्रमा के छठ में और केतु के नक्षत में होने से मानसिक गगरता नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारे छित में लापरवाही की प्रवृत्ती बनी रहेगी आत्मिश्वास और सक्रियता प्रभावित होने से रचनात्मक कारियों में बाधा संभावित है हाला के सुक संतुष्टी बनी रहेगी ग्यावसाईक अनुकूलता और आर्थिक पक्षापकी क्रियाशिलता के अमसार बना रहेगा विभागी अधिकारियों से सहयोग वाधन लाव मिल सकता है अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें साथ हे स्वास सम्मंधि वेशे सावधानी बनाई रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमस्षिवाएग